यूएक्स प्रोसेस को अंडरस्टैंड करने के बाद हम स्टार्ट करें Adobe XD और Adobe XD download करने के लिए just go to the adobe dot com products slash X D dot H T M L. यहाँ से जाके आप इस Adobe XD tool को बाय भी कर सकते हैं और इसके अलावा इसका फ्री वर्जन भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अगर आप मैक ओएस पे हैं या विंडोज़ पे हैं, आप दोनों के लिए इसके वर्जन्स को डाउनलोड कर सकते हैं। सो, इसको डाउनलोड करें, इंस्टॉल करें and let's get into the Adobe XD। तो अगर इसका जो होम पेज है, जो होम स्क्रीन है, उसको आप देखें तो आपको यहाँ पे कुछ प्रीसेट्स नज़र आएंगे। इसके अलावा आपको कुछ यूज़फुल लिंक्स नज़र आएंगे और आपकी रिसेंट फाइल्स आपको नज़र आएंगी। इसके अलावा लर्न में जाके मज़ीद कंटेंट आपको मिल सकता है जो जिससे आप जाके मज़ीद सीख सकते हैं that how to use Adobe XD। इसके अलावा जी क्लाउड डॉक्यूमेंट्स आप जाके चेक कर सकते हैं। अगर आपके पास पेड वर्जन है तो you can use hundred G B of Adobe cloud. तो आप क्लाउड पे अपनी फ़ाइल सेव करें और उसको दुनिया के किसी भी कोने में जाके एक्सेस आप कर सकते हैं। ठीक है, तो वापस होम पे आते हैं और यहाँ से जाके अपनी एक फ़ाइल क्रिएट करते हैं। तो फ़ाइल क्रिएट करने से पहले एक बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है, वो ये कि यहाँ पे मैक्सिमम मोबाइल फ़ोन्स की स्क्रीन्स की जो विड्थ है that is four twelve. ठीक है, अगर हम गूगल पिक्सल थ्री एक्सएल को देखें, फोर को देखें, फोर एक्सएल को देखें और इसके अलावा सिक्स सेवन एट प्लस को देखें, इसके अलावा एक्स एस मैक्स और इलेवन को देखें, so we have four twelve width of the screen. So हम कोशिश करेंगे कि हम फोर ट्वेल्व विड्थ के साथ स्टार्ट करें और जब अपने एसेट्स को सेव करेंगे तो वो ऑटोमेटिकली उसको बाकी स्क्रीन्स के लिए सेव कर देगा। So by default we are going with Google Pixel three X L. तो सिंपल इस पर क्लिक किया और ये हमारी फ़ाइल क्रिएट हो गई। तो अब इसका अगर हमने साइज़ जानना है कि इस आर्ट बोर्ड का स्क्रीन का क्या साइज़ है, so that is four twelve by eight forty seven. ठीक है जी, आ, तो ये टूल यूज़ करना बहुत आसान है। अगर आप इलस्ट्रेटर सही तरीके से इस्तेमाल करके आए हैं, उसके एक एक टूल को आपने इस्तेमाल किया है, तो इस टूल को आप बड़ी आसानी से समझ सकते हैं। जो मोस्ट इम्पॉर्टेंट चीज़ थी किसी भी वेबसाइट या मोबाइल एप्लीकेशन के डिज़ाइन के लिए, वो उसका प्रोसेस था। आप जितना अच्छा प्रोसेस रन करेंगे, जितनी अच्छी रिसर्च करेंगे, उतना अच्छा रिजल्ट आपके पास आएगा। ठीक है, तो अगर हम इसकी राइट साइड पे देखें तो आपको यहाँ पे पैनल नज़र आएगा और ये पैनल चेंज होता रहेगा विद रिस्पेक्ट टू कि हमारे पास कौन सा एलिमेंट सेलेक्टेड है और हम किस चीज़ पे काम कर रहे हैं। So it will change with respect to the selection. Left side पे देखें तो आपको यहाँ पे कुछ टूल्स नज़र आ रहे हैं, शेप्स हैं, पेन टूल है, टेक्स्ट टूल है और इसके अलावा आप जूम इन जूम आउट कर सकते हैं। और ये नीचे बड़ी इंपॉर्टेंट दो चीज़ें हैं, that is the एसेट्स पैनल और ये हमारे पास है जी लेयर्स पैनल और नीचे आपको नज़र आएंगे जी प्लगइन्स। अब यहाँ पे हम एक बड़ा बेसिक सा डिज़ाइन क्रिएट करते हैं, ठीक है जी। तो डिज़ाइन क्रिएट करने के लिए we are not following any grids और any rules, we are just about to create the design. तो मैं यहाँ से सिंपल एक स्केयर लेता हूँ और स्केयर से हम एक साइन इन और साइन अप स्क्रीन क्रिएट करना चाहते हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे एक रेक्टेंगल ड्रॉ किया और इसको मैं जब अरेंज करूँगा तो यहाँ पे स्मार्ट गाइड्स के थ्रू मैं अपने कंटेंट को अरेंज कर सकता हूँ। तो Adobe XD की स्मार्ट गाइड्स बहुत एफिशिएंट है, आपको स्मार्ट गाइड्स बहुत ज़्यादा हेल्प करती हैं आपके कंटेंट को प्लेस करने के लिए, आपके लेआउट को ऑर्गेनाइज करने के लिए। तो बड़ा सिंपल है जी। For example this is our first text जिसमें हम यूज़र नेम लेंगे यूज़र से, सेकंड में पासवर्ड लेंगे और थर्ड में हमारे पास एक बटन है और उस बटन पे क्लिक करके वो साइन इन कर सकता है, ठीक है। तो इस बटन को हम लोग फिल कर लेते हैं। सो इसका जो बॉर्डर है उसको मैं करता हूँ जी अनचेक और इसका जो फिल है उसको हम एक कलर असाइन कर लेते हैं, that is going to be the dark grey, ठीक है जी। अ, इसके अलावा जी हमने यहाँ पे यूज़र को कुछ इंडिकेशंस देनी है that you have to enter the user name. तो मैं यहाँ से टेक्स्ट टूल ले रहा हूँ, यहाँ पे क्लिक कर रहा हूँ और यहाँ पे मेंशन करते हैं जी एंटर यूज़र नेम, ठीक है। साइड पे क्लिक किया, इसको सेलेक्ट किया, इसको प्लेस कर लेते हैं। तो अगर आप देखें आपको लेफ्ट और राइट साइड पे स्मार्ट गाइड्स बता रही हैं कि that how far this is from the left side, इसकी पैडिंग क्या है और राइट साइड से इसकी पैडिंग क्या है, क्या डिस्टेंस है इसका। इसको यहाँ पे प्लेस कर लेते हैं। मैं अपने कीबोर्ड से ऑल्ट और शिफ्ट प्रेस कर रहा हूँ तो ये उसकी कॉपी भी जनरेट कर रहा है और उसको बिल्कुल सीध में नीचे लेके आ रहा है उसी अलाइनमेंट के अकॉर्डिंगली। तो मैं यहाँ पे कर लेता हूँ एंटर पासवर्ड, ठीक है। ये हमारे पास दो फील्ड्स हो गई। इसके अलावा हम दोबारा से इसकी कॉपी जनरेट करते हैं, इसको नीचे लेके आते हैं और यहाँ पे हम करते हैं जी साइन इन, ठीक है। इसको मिडल में ले आते हैं और यहाँ से जिसकी जो अलाइनमेंट है उसको मैं कर लेता हूँ सेंटर अलाइंड, ठीक है जी। और इसका जो कलर है उसको हम वाइट कर लेते हैं और इसका जो स्टाइल है उसको हम रेगुलर से कर लेते हैं जी बोल्ड। और यहाँ पे आपको जो टेक्स्ट फील्ड के अंदर कुछ गाइड्स नज़र आ रही हैं उसकी जो ट्रांसपेरेंसी है हम उसको भी कम कर सकते हैं और इसका जो यहाँ से कलर है उसको हम थोड़ा सा लाइट ग्रे की तरफ ले जाते हैं, ठीक है।
इसके अलावा दोबारा जी इसकी कॉपी लेते हैं साइन इन की, इसका जो कलर है उसको थोड़ा सा डार्क ग्रे करते हैं, ठीक है जी, और इसका साइज़ इंक्रीज़ करते हैं। और साइज़ इंक्रीज़ करने के लिए हम यहाँ से आ, कोई स्पेसिफिक नंबर भी दे सकते हैं और यहाँ से पकड़ के भी इसका साइज़ इंक्रीज़ किया जा सकता है, ठीक है जी। और यहाँ पे हम कुछ भी लिख सकते हैं, फॉर एग्जांपल वेलकम बैक, ठीक है जी। आ, तो ये हमारी एक बड़ी बेसिक सी स्क्रीन तैयार है that how the user can log in और वो कौन कौन सी डिटेल्स देगा और उसको मज़ीद क्या चीज़ें यहाँ पे नज़र आएंगी। अब इसमें हम मज़ीद क्या कर सकते हैं, इसमें मज़ीद ये कर सकते हैं that we have to mention, इसकी कॉपी लेते हैं, इसको यहाँ पे मेंशन करते हैं फॉरगॉट पासवर्ड क्वेश्चन मार्क, इसका जो कलर है उसको थोड़ा सा डार्क करते हैं और इसको राइट साइड पे प्लेस कर लेते हैं, ठीक है जी। इसी की कॉपी एक और जनरेट करते हैं, इसको सेंटर अलाइन करते हैं और यहाँ पे मेंशन करते हैं कि जी ऑलरेडी अ मेंबर, ठीक है, तो उसको कहते हैं साइन अप, और इस साइन अप को हम यहाँ से अंडरलाइन कर लेते हैं। इसका मतलब है that this is clickable, this is a link to the other screen, ठीक है। फॉरगॉट पासवर्ड को भी आप अंडरलाइन कर सकते हैं या यहाँ पे एक आप एक छोटा सा बटन क्रिएट कर सकते हैं और वहाँ से यूज़र को नेविगेट कर सकते हैं। So I think this is the overall functionality जो कि साइन इन स्क्रीन पे होनी चाहिए। इसके अलावा अगर आप मज़ीद इसमें फंक्शनैलिटी ऐड कर सकते हैं देन इट वुड बी, इसको हम थोड़ा सा ऊपर मूव करते हैं, ठीक है, और यहाँ पे मेंशन करते हैं कि और इसको सेंटर अलाइन कर लेते हैं, यहाँ पे करते हैं जी और, ठीक है, जैसे कि सोशल मीडियाज़ के थ्रू भी साइन इन किया जा सकता है। इसी की कॉपी जनरेट करते हैं और ये दो कॉपीज़ बना के यहाँ पे लिखते हैं जी sign in with Google, sign in with Facebook, और आप यहाँ पे इनके जो लोगोज़ हैं उनको भी प्लेस कर सकते हैं और उसको मज़ीद इंटरेस्टिंग बना सकते हैं, ठीक है जी। तो ये एक ओवरऑल एक्सपीरियंस है जो कि एक लॉगिन स्क्रीन पे आप लोग आजकल देखते हैं। इसके अलावा अगर आप मज़ीद इसको ब्रीफ करना चाहते हैं तो एक बड़ा सिंपल है, जैसे आप व्हाट्सएप पे साइन अप या साइन इन करते हैं तो just you have to mention your phone number और उसके थ्रू आप वन टाइम पासवर्ड एक्सेप्ट करते हैं और उसको एंटर करके आप साइन इन कर सकते हैं या साइन अप कर सकते हैं। सो, इसको टूल को यूज़ करना बहुत ज़्यादा आसान है। जैसा कि आपने यहाँ पे देखा कि हमने sign in screen within few minutes create कर ली और इसको हम अपने क्लाइंट के साथ भी शेयर कर सकते हैं, इसको टीम मेंबर्स के साथ भी शेयर कर सकते हैं और उनका फीडबैक गेट कर सकते हैं। सो, अब यहाँ पे अगर हम इस डिज़ाइन की बात करें, सो प्रोसेस हमने जितना भी देखा यूएक्स का, सो इसको हम कह सकते हैं this is the high fidelity wireframes. इसके बाद हम एक केस स्टडी लेके चलेंगे और उस केस स्टडी में देखेंगे कि किस तरह से डिज़ाइंस क्रिएट किए जाते हैं और किस तरह से रिक्वायरमेंट्स को अंडरस्टैंड किया जाता है। तो Adobe XD को एक केस स्टडी के साथ मज़ीद सीखेंगे, तो इसकी प्रैक्टिस ज़रूर करें, इसको इंस्टॉल करें और ये जो बेसिक से इसके टूल्स हैं इनको यूज़ करके देखें that what you can create. So see you in the next lesson. Thank you so much.